नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ prasann mishra और मैं हाजिर हूँ आपके सामने लेकर के द हिन्दू का दैनिक हिंदी अनुवाद। तो दोस्तों, आज तारीख है 17 जनवरी 2017। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहली खबर ये है कि GST stalemate resolved, roll out defer to July 1, यानी कि जीएसटी का गतिरोध सुलझा लिया गया है, लेकिन जो तारीख है वो मुलतवी करके 1 जुलाई पहुंचा दी गई है, जिसे कि पहले 1 अप्रैल रखा गया था। तो दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि, कि जो जीएसटी काउंसिल है तो वो एक प्रकार के सहमति पर आ चुकी है, यानी कि उन, उनके बीच सहमति बन चुकी है। जो एक विवादित मुद्दा था एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल का, यानी कि प्रशासनिक नियंत्रण का, उन टैक्स अदाकर्ताओं पर जो कि अब जीएसटी के दायरे में आएँगे, तो उस मुद्दे को निपटा लिया गया है। तो यहाँ पर यह कहा गया है कि cross empowerment and dual control was taken up and we discuss the issue for the entire day, यानी कि हम दिन भर, अरुण जेटली ने कहा कि हम दिन भर इस मुद्दे पर बातचीत करते रहे और क्रॉस एम्पावरमेंट और दोहरे नियंत्रण, इन दोनों पर हमने एक सहमति बना ली है। उन्होंने ये कहा कि हम एक निश्चित निर्णय पर पहुँच चुके हैं और उन्होंने ये महत्वपूर्ण बात कही कि जो टैक्स बेस यानी कि कर आधार है तो वो केंद्र और राज्य के बीच की असेसमेंट मशीनरी यानी आकलन प्रणाली के बीच साझा किया जाएगा। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि टैक्स आधार का मतलब होता है कि वो सारे लोग जो कि जीएसटी के अंतर्गत आएँगे उनको जीएसटी का टैक्स आधार कहा जाता है। तो उन टैक्स आधार पे पहले एक विवाद चल रहा था कि आखिर किसके ऊपर किसका प्रशासनिक नियंत्रण होगा और कौन किससे टैक्स इकट्ठा करेगा। तो इस पर उन्होंने पहले तो एक बात चली थी कि जो 1.5 करोड़ रुपए से कम के टर्नओवर वाले लोग हैं तो उनके लिए जो राज्य है वो मुख्य मशीनरी होगा और जो 1.5 करोड़ से ऊपर के टर्नओवर वाले हैं तो उनके लिए केंद्र होगा। लेकिन दोस्तों उस बात पे बराबर सहमति नहीं बन पा रही थी, तो इसलिए अब ऐसा कहा गया है कि जो सारा का सारा टैक्स आधार होगा, चाहे 1.5 करोड़ से नीचे के टर्नओवर वाले हों चाहे ऊपर के टर्नओवर वाले, दोनों को ही एक एक निश्चित अनुपात में, केंद्रों और राज्यों को एक निश्चित अनुपात में उनके ऊपर नियंत्रण का अवसर मिलेगा। इसके अलावा एक और मुद्दा दोस्तों यहाँ पर उठा था, तो उसमें ये बात हुई थी कि जो टेरिटोरियल वाटर्स यानी कि भारत का समुद्री जल सीमा है, तो वहाँ पर अब टैक्स का कौन एकत्रीकरण करेगा। तो पहले टैक्स कौन एकत्र करता था वहाँ पर? राज्य की सरकारें। लेकिन जीएसटी के बाद ये समस्या उत्पन्न हो गई थी कि आखिर उन इलाकों पर जो माल की लदाई और ढुलाई होती है तो वहाँ पर आखिर टैक्स कौन इकट्ठा करेगा। तो यहाँ पर उन्होंने कहा कि द issue has also been smooth and out, यानी कि इस मुद्दे को भी सुलझा लिया गया है। लेकिन यहाँ पे उन्होंने ये नहीं बताया है कि ये मुद्दा कैसे सुलझा और इसमें आगे चल के अंतिम निर्णय क्या आया है। तो हालाँकि वो बाद में आ जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा।
हालाँकि ये कहा गया है कि जो जीएसटी परिषद है तो वो 18 फरवरी को फिर से मिलेगी ताकि उसे संसद में पेश किया जा सके, यानी कि उन्होंने जो कोई भी निर्णय लिया है तो अब उसे वो संसद में पेश करेंगे और संसद में उसे पारित करके उस पर एक आखिरी स्वीकृति दी जाएगी। और अगली खबर ये, अगली बात ये है कि जो एक जुलाई से जीएसटी लागू होगा तो उस पर उन्होंने स्पष्टीकरण ये दिया है कि चूँकि जीएसटी एक ट्रांजैक्शनल टैक्स यानी कि जीएसटी एक लेन देन पर आधारित टैक्स है, अतः इसे किसी भी समय पर लागू किया जा सकता है। और उन्होंने कहा कि जो इंडस्ट्री और व्यापारी यानी कि जो उद्योग और व्यापारी हैं तो उनको इसके लिए पर्याप्त नोटिस दिया जाएगा और एक बार जीएसटी की दरें निर्धारित हो जाने के बाद जो जीएसटी नेटवर्क है तो उसमें भी विशेष प्रकार के जो आवश्यक परिवर्तन होंगे, मॉडिफिकेशन होंगे, वो किए जाएँगे। दोस्तों, जीएसटी नेटवर्क आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि जीएसटी नेटवर्क दरअसल पे वो पूरा ऑनलाइन नेटवर्क होगा जिसके माध्यम से जीएसटी का कलेक्शन किया जाएगा, यानी कि जीएसटी का टैक्स का एकत्रीकरण किया जाएगा। तो दोस्तों, जो फॉर्मूले के बारे में बात कर रहे थे वो फार्मूला इस प्रकार से है, यानी कि कौन कितना टैक्स इकट्ठा करेगा। तो उन्होंने ये कहा है कि दोहरे नियंत्रण के मुद्दे पर डेढ़ करोड़ से कम के टर्नओवर वाले लोगों को नब्बे प्रतिशत राज्य के नियंत्रण में होंगे और सिर्फ 10 प्रतिशत केंद्र के नियंत्रण में होंगे। और ऐसे सभी व्यापारी या उद्योग जिनका कि टर्नओवर डेढ़ करोड़ से ऊपर है तो उनमें 50 प्रतिशत राज्य के नियंत्रण में होंगे और 50 प्रतिशत केंद्र के नियंत्रण में होंगे। इसका सीधा सा मतलब ये है कि उनके संबंध में क्या-क्या कानूनी निर्णय लिए जाएँगे और साथ ही टैक्स का कलेक्शन किस प्रकार से किया जाएगा, कौन सा विभाग करेगा, इत्यादि इत्यादि, किस तरीके से किया जाएगा। तो इन सारी चीज़ों पर जितने अनुपात के रूप में उनको वो व्यापारी या उद्योगपति निर्धारित कर दिए जाएँगे तो वो उनसे उस प्रकार से कानूनी तौर पर निपटेंगे। तो इस प्रकार से इसमें कोई विवाद नहीं रहेगा कि ऐसा नहीं होगा कि कोई एक ही व्यापारी या उद्योग है और उस पर दोनों ही अपना अपना दावा कर रहे हैं कि हम इस पर इस तरीके से कार्रवाई करना चाहते हैं, केंद्र कहता है और राज्य कहता है कि नहीं हम इस पर इस तरीके से कार्रवाई करना चाहते हैं। तो दोनों अपने अपने जो कोई भी टैक्स आधार यानी कि टैक्स चुकाने वाले लोग आएँगे इस दायरे में तो वो उनकी लिस्ट बना करके उनको बांट लेंगे। तो इस प्रकार से ये एक बहुत महत्वपूर्ण आज की बात है जिसे कि मैंने पूरे विस्तार से आपको बता दिया। और यहाँ पर जो कुछ भी लिखा हुआ है तो ये सब कुछ मैंने सब कुछ डिस्कस कर दिया, ऊपर जो कुछ भी लिखा हुआ है तो सब कुछ डिस्कस किया जा चुका है। अगली खबर ये है कि देश के रक्षा रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर ये चाहते हैं कि डीआरडीओ का जो एक ज्ञान का भंडार है तो उसका उपयोग हमारे देश की निजी कंपनियाँ भी करें। तो मनोहर पर्रिकर जी का दरअसल पे ये कहना है कि defence minister Manohar Parrikar on Monday said there was a lot of knowledge and infrastructure base with the DRDO and it needed to be tapped by the medium and small scale firms and private industries. यानी कि डीआरडीओ के पास एक बहुत अच्छा अवसंरचनात्मक और ज्ञान का भंडार है, तो उस चीज़ को, उनके ज्ञान को छोटी और मध्यम साइज की इंडस्ट्रीज़ यानी उद्योग में अगर उपयोग किया जाए तो ये बहुत ज़्यादा लाभकारी होगा। इसे उन्होंने कहा है कि this in turn would lead to Towards the establishment of self reliant defence industry industrial complex. यानी कि उन्होंने कहा कि इससे हमें आगे चल के एक आत्मनिर्भर डिफेंस इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स यानी कि रक्षा उद्योग क्षेत्र प्राप्त करने में मदद मिलेगी। तो आपको पता होगा कि वर्तमान में हम बहुत सारे अपने रक्षा उपकरण जो हैं तो बाहर से आयात करते हैं। तो उनका ये कहना है कि अगर डीआरडीओ अपने ज्ञान के भंडार को खोल देता है तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिनके ज्ञान का यानी कि जो कोई भी उन्होंने रिसर्च कर ली है लेकिन उसका निर्माण वो पर्याप्त मात्रा में खुद नहीं करते हैं, तो उन चीज़ों का अगर छोटी छोटी प्राइवेट भारतीय कंपनियों को दे दिया जाए ठेका निर्माण करने के लिए तो वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में उसका निर्माण करेंगे। इससे ना सिर्फ रोज़गार पैदा होगा बल्कि हम इतनी मात्रा में हथियार खुद भी पैदा कर पाएंगे, जिससे कि हम अपने हथियारों को आयात करने की बजाय खुद ही मैन्युफैक्चर कर लेंगे। हालांकि मैं बता दूं कि ऐसे छोटे छोटे कुछ करार पहले भी डीआरडीओ ने किए थे, तो उनका संज्ञान लेते हुए उन्होंने कहा कि डीआरडीओ और कुछ उद्योगों के बीच की जो पार्टनरशिप यानी साझेदारी थी तो उसने देश को एक ग्लोबल डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग हब यानी कि एक वैश्विक रक्षा विनिर्माण केंद्र के रूप में बनाने में काफ़ी ज़्यादा सहयोग किया है और साथ ही साथ है provided thrust for the exporting defence product, यानी कि सिनर्जी का मतलब होता है सहयोग, यानी कि इस सहयोग से इस बात को भी बल मिला है कि भारत का जो रक्षा उपकरणों का निर्यात व्यापार है तो वो बढ़ गया है। अगली खबर इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, court allows women to abort 24 week old abnormal foetus. तो दोस्तों फीटस का मतलब होता है भ्रूण और एबनॉर्मल का मतलब होता है असामान्य। तो उस असामान्य भ्रूण का गर्भपात करने की इजाज़त कोर्ट ने दे दी गई है, जो कि 24 हफ्ते का हो गया था। महत्वपूर्ण बात जानने योग्य ये है दोस्तों कि हमारे देश में एक एक्ट है एमटीपी, यानी कि मेडिकल टर्मिनेशन ऑफ प्रेगनेंसी, यानी कि गर्भ का चिकित्सकीय समापन अधिनियम, और उसके अनुसार सिर्फ और सिर्फ 20 हफ्ते तक के गर्भ का ही गर्भपात किया जाता है, लेकिन यहाँ पे 24 हफ्ते के गर्भ का गर्भपात करने की अनुमति सुप्रीम कोर्ट ने दे दी है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि एमटीपी अधिनियम में पहले भी ये बात सुझाई जा चुकी है, ये एक संशोधन प्रस्ताव रखा गया था कि इस 20 हफ्तों की सीमा को बढ़ाया जाए, लेकिन बहुत सारे विवादों की वजह से ना तो यूपीए सरकार इसको कर पाई थी और ना ही एनडीए सरकार इसको कर पाई है। तो भविष्य में इस पर क्या होता है वो अलग बात होगी, लेकिन अभी जो है तो कोर्ट ने एक निर्णय दिया है, तो आगे चल के अगर कोई भी ऐसा मुद्दा आता है तो सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को हमेशा एक अभिलेख निर्णय माना जाता है, यानी कि उसको बाकी जगहों पे दलील दी जा सकती है कि सुप्रीम कोर्ट ने एक निर्णय में ऐसा कहा था तो इस निर्णय यहाँ पे भी ये वो ऐसा निर्णय लिया जाए। तो ये मान के चलिए कि आगे चल के भी 20 हफ्तों से ज़्यादा के गर्भ का समापन किया जाएगा अगर कोई विशेष परिस्थिति है तो। अगली खबर यह है कि Supreme Court slams states casual stance, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने राज्यों के लापरवाह रवैये को लगाई लताड़। तो यहाँ पे दोस्तों ये मुद्दा आया था कि बहुत सारी पीआईएल यानी कि जनहित याचिकाएं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशंस दायर की जाती रही हैं अदालतों में, और अदालत उनमें राज्यों को विभिन्न प्रकार के निर्देश देते रहे हैं कि आपने ऐसा नहीं किया तो ऐसा कीजिए, ऐसा नहीं किया ऐसा कीजिए, क्योंकि राज्य कई बार अपने दायित्वों का निर्वहन पूरी तरीके से नहीं करते, जिसकी वजह से कोर्ट को उन्हें निर्देश देना पड़ता है।
लेकिन उन्होंने ये कहा जे एस खेहर जी ने कि हमने बहुत से निर्णय आदेश राज्यों को दिए थे, पर राज्यों ने उनका पालन करने के बजाय तो बहुत दूर की बात है, उन्होंने तो सुना तक नहीं कि हम क्या कहना चाहते हैं। तो उन्होंने एक जगह क्रोधित होकर के कहा है कि ये पंचायत नहीं है। तो उनका कहना ये था कि ये पंचायत नहीं है कि जहाँ पे सरपंच कुछ भी बोल रहा है और जो बाकी लोग हैं तो सुन ही नहीं रहे हैं, उनको कोई लेना देना नहीं कि हमारा क्या उखाड़ देगा। तो उन्होंने कहा कि आप अभी बात को समझ नहीं रहे हैं, अगर हम क्रोधित हो जाएँगे तो फिर आगो आगे चल के आपको उस चीज़ को भुगतना पड़ेगा। तो यहाँ पे कई सारे राज्य थे दोस्तों, अगर आप इसको पूरा पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सारे के सारे राज्य देश के जो हैं तो वहाँ की जो सरकारें हैं तो इस प्रकार से ढील बरतती हैं, मतलब कि वो कोई भी निर्णय नहीं लेती हैं कहीं, मतलब कि जो कोई भी सुप्रीम कोर्ट से निर्देश आते हैं तो उन पर कोई भी कार्रवाई नहीं करती हैं। तो दोस्तों इस बात के लिए लताड़ लगाई गई है। अगली खबर ये है कि C S I R to launch 400 crore innovation fund. तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए सी एस I R क्या है, इसका कार्य क्या है, कैसे बना था और इसका स्ट्रक्चर, संरचना किस मंत्रालय के अधीन है, इत्यादि इत्यादि आपको सब कुछ जानना चाहिए। The council of scientific and industrial research यानी कि साइंटिफिक वैज्ञानिक व औद्योगिक अनुसंधान परिषद, इसे कहते हैं सी एस I R. तो इसने कहा है कि वो तकरीबन 400 से 500 करोड़ रुपए निवेश करेगा उन सारे स्टार्टअप्स में जो कि आगे चल के उस ज्ञान को, टेक्नोलॉजी को मूर्त रूप देने की कोशिश करेंगे जिनको कि अभी तक भारत में खोजा गया है। तो दोस्तों C S I R I R ने मुख्य रूप से ये कहा है कि हम एक 75 वर्ष पुराने एक संगठन है और अब हम ये चाहते हैं कि हमारी जो फंडिंग है तो हम उसको बहुत ज़्यादा मात्रा में केंद्र सरकार से ना लेकर खुद ही कुछ ऐसा प्रयत्न करें कि हम अपना पैसा खुद ही कमा सकें। तो उन्होंने कहा कि हमारे यहाँ जो स्टाफ साइंटिस्ट यानी कि हमारे यहाँ के जो स्टाफ के वैज्ञानिक हैं, हम चाहते हैं कि वो इंटरप्रेन्योर यानी कि उद्यमी बने और अपनी अपनी कंपनियाँ शुरू करें, जिससे कि वो जो चीज़ों को खोजते हैं तो ना सिर्फ उसके लिए उन्हें इस बात का मोहताज रहना पड़े कि हमने ये नई चीज़ तो खोज ली, लेकिन भाई इसका निर्माण अब कौन करेगा, कौन सी कंपनी करेगी, इस पे निवेश कौन करेगा। तो उनका कहना है कि भाई अब खुद ही आप निवेशक भी बनो, खुद ही एंटरप्रेन्योर भी बनो, खुद ही उद्योगपति भी बनो, यानी खोजो भी और बनाओ भी। तो इस तरीके से आपके पास अपना सब कुछ एक बेस बन जाएगा, एक आधार बन जाएगा और आपको किसी से मांगने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो बहुत अच्छी पहल है सी एस I R की, अगर वो आत्मनिर्भर हो जाते हैं और वो उनको बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं रहती है गवर्नमेंट फंडिंग की, तो निश्चित तौर पे वो बहुत सारी चीज़ें अपने से बना सकेंगे जिसके लिए उन्हें दूसरों पे निर्भर नहीं रहना पड़ेगा कि हमको निवेश प्राप्त होगा कि नहीं प्राप्त होगा। अगली खबर ये है कि app for forces to air their grievances, यानी कि अपने कष्टों को बताने के लिए जो सुरक्षा बल में लोग हैं उन्हें अपने कष्टों को बताने के लिए एक ऐप बनाई जाएगी। तो हमारे गृह मंत्री श्री राजनाथ सिंह ने ऐसा कहा है कि ऐसी एक कवायद चल रही है कि जिसमें हम ये कोशिश कर रहे हैं कि हम एक ऐसी एप्लीकेशन बनाएँ कि जिसमें कोई भी सुरक्षा बल का सदस्य अगर कोई समस्या उसको है तो वो उसमें अपनी बात को सीधे, अपनी शिकायत को सीधे दर्ज करके हमें सीधे भेज सकता है और उस पर तुरंत कोई कार्रवाई की जाएगी, बजाय कि वो अपना किसी प्रकार का वीडियो बना करके सोशल मीडिया पे अपलोड करें, क्योंकि इससे देश का जो मनोबल है, देश की सेना का जो मनोबल है वो गिरता है और ऐसा नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ये अनुशासनहीनता भी है।
दोस्तों, कुछ दिनों पहले एक मुद्दा उठा तो इस संबंधित ये है कि Supreme Court agrees to hear plea to regulate WhatsApp, यानी कि सुप्रीम कोर्ट इस बात के लिए राजी हो गया है कि वो व्हाट्सएप के विनियमन के लिए दायर की गई याचिका को सुनेगा। तो दोस्तों, हुआ ये था कि दो एलएलबी के स्टूडेंट थे, तो उन्होंने एक याचिका दायर की थी कि व्हाट्सएप पे आपकी जो भी जानकारी है तो फेसबुक के मार्क जुकरबर्ग जी ने कहा है उसे फेसबुक के साथ शेयर किया जाएगा, यानी कि व्हाट्सएप की आपकी जो जानकारियाँ हैं तो वो फेसबुक के साथ शेयर की जा सकती हैं, ऐसा कहा है मार्क जुकरबर्ग ने। तो इन्होंने कहा था कि ये तो दरअसल पे व्यक्ति के अधिकारों का हनन है। उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई भी व्यक्ति कहीं से भी एक इन्फॉर्मेशन प्राप्त करता है तो उसको वो दूसरी जगह पे नहीं दे सकता है। तो इस पर ये कहा था सुप्रीम कोर्ट ने कि दरअसल पे जब आप पहले मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल करते थे, एसएमएस इत्यादि भेजते थे तो उसके पैसे लगते थे, तो इसलिए ये बात जिम्मेदारी टेलीफोन सेवा प्रदाताओं की भी थी, यानी सर्विस प्रोवाइडर्स की भी थी कि वो आपकी जानकारी को कहीं भी इधर उधर साझा ना करें। लेकिन व्हाट्सएप चूँकि मुफ्त है तो उसके लिए आप कोई पैसा पे नहीं करते हैं, तो इसके लिए आप ये भी नहीं कह सकते हैं कि हम इसका मुफ्त में तो इस्तेमाल करना चाहते हैं लेकिन अपनी कोई जानकारी सामने वाले को देना नहीं चाहते। तो जब उन्होंने ये बात कही तो आगे चल के उनके जो वकील थे तो उन्होंने एक नई दलील ये दी कि दरअसल पे सर अगर ऐसा है तो आज की तारीख में तो कॉलिंग भी मुफ्त हो चुकी है। तो जब कॉलिंग मुफ्त हो चुकी है तो क्या इसका मतलब ये है कि जो सर्विस प्रोवाइडर कॉलिंग मुफ्त दे रहे हैं तो वो अपने सर, जो भी ग्राहक है उनकी सारी जानकारी यहाँ वहाँ साझा कर दें? तो ये बात का सुप्रीम कोर्ट ने फिर संज्ञान लिया और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि ठीक है, आपकी बात में थोड़ा दम है, तो आगे चल के जब गर्मी की छुट्टियाँ आएंगी तो उस वक्त हम आपकी बात पे ज़रूर गौर करेंगे। साथ ही उन्होंने एक जो महत्वपूर्ण दलील दी थी, यानी कि वकील साहब ने जो एक महत्वपूर्ण दलील दी थी, तो उन्होंने कहा था कि दरअसल पे सुप्रीम मतलब कि देश की सरकार का काम है कि अनुच्छेद 19 के तहत फ्रीडम और यानी कि वक्तव्य और अभिव्यक्ति की जो स्वतंत्रता है वो उन्हें प्राप्त होनी चाहिए। और साथ ही साथ उनका ये कहना है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी कॉल को या उससे संबंधित जानकारी को बीच से इंटरसेप्ट करता है, यानी कि बीच से उसे उठाता है, तो ये ट्राई की नियमावली के खिलाफ है। जबकि ऐसा ट्राई यहाँ पर कोई कदम उठाता नहीं दिख रहा है। जबकि हुआ ये है कि ये बीच से व्हाट्सएप से इन्फॉर्मेशन को उठा करके फेसबुक में डाला जा रहा है। तो ये कहना था कि आप इस तरीके का काम नहीं कर सकते कि आप एक जगह से इन्फॉर्मेशन उठा करके दूसरी जगह उसको चिपकाएं। एक महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि आपने सुना होगा कि अभी एक अफवाह उड़ी थी कि यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात में दाऊद की पंद्रह हज़ार रुपये की प्रॉपर्टी जो है तो जब्त कर ली गई है। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है कि संयुक्त अरब अमीरात के जो एक विदेश सेवा अधिकारी यानी कि जो उनके राजदूत हैं, उन्होंने कहा है कि no raids on Dawood properties, यानी कि दाऊद की संपत्तियों पर किसी भी प्रकार का छापा नहीं पड़ा है। उन्होंने ये कहते हुए कहा कि दरअसल पे ऐसी कोई भी सूचना नहीं है कि दाऊद इब्राहिम के ऊपर कोई छापा पड़ा है और उसी पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त कर ली गई है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
अगली जो महत्वपूर्ण बात उन्होंने कही तो उन्होंने ये कही जो कि दरअसल पे आतंक विरोधी बातचीत पर आधारित थी। उन्होंने कहा कि UAE is working to eliminate all illegal terror organisations, यानी कि यूएई जो है तो वो उन सभी गैर कानूनी आतंकवादी संगठनों को समाप्त करने के लिए काम कर रहा है और will discuss counter terrorism moves, यानी कि उन सभी आतंकवादी विरोधी गतिविधियों के संबंध में वो चर्चा करेगा उस पहली भारत और यूएई रणनीतिक वार्ता में जो कि 20 जनवरी को दिल्ली में होने वाली है। तो दोस्तों 20 जनवरी को दिल्ली में एक रणनीतिक वार्ता होने वाली है यूएई और भारत के बीच में, तो उसमें बहुत सारे ऐसे मुद्दों को उठाया जाएगा जिसमें कि हो सकता है अफगानिस्तान का भी मुद्दा उठाया जाए और मुख्य रूप से तो काउंटर टेरर यानी कि आतंकवाद विरोधी मुद्दा उठाया जाएगा। तो वहाँ के आपको पता होगा कि जो एक युवराज हैं वो 25 जनवरी को भारत आ रहे हैं, तो वो हमारे इस बार गणतंत्र दिवस की परेड में अतिथि भी रहेंगे। तो इन सारी चीज़ों को लेकर के जो बहुत सारे कयास लगाए जा रहे थे तो वो अब देखा जा रहा है कि ज़मीन पे उतर रहे हैं। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय पेज में खबर छपी है कि warship sold not gifted to Pakistan से चाइना। तो मैंने कल आपको बताया था कि चीन ने दो जंगी जहाज़ पाकिस्तान को दिए हैं, लेकिन दरअसल पे अब चीन ने ये कहा है कि ये जंगी जहाज़ पाकिस्तान को बेचे गए हैं, ना कि उपहार स्वरूप प्रदान किए गए हैं। तो जो बात महत्वपूर्ण है वो यहाँ पे नहीं लिखी है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि चीन ने ऐसा क्यों किया है। चीन ने ऐसा इसलिए किया है ताकि अगर पाकिस्तान उन जहाज़ों का उपयोग भारत के खिलाफ अपना नौसैनिक बेड़ा बनाने में करे तो चीन ये कह के बच सकता है कि भाई हमने तो बेचा है, हमने उनको उपहार में थोड़ी दिया है कि आप भारत के खिलाफ इस्तेमाल करो। अब वो खरीदे हैं तो चाहे जैसे इस्तेमाल करें, आप भी तो खरीदते हो रूस से, तो आप चाहे जैसे इस्तेमाल करो, हम थोड़ी कोई आवाज़ उठाते हैं। तो इस तरीके से चीन ने स्पष्ट किया है कि हमने ये चीज़ जो है तो बेची है। तो उन्होंने स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि it had not donated two warship to Pakistan, यानी कि हमने दान में नहीं दिए हैं दो जंगी जहाज़ पाकिस्तान को, but the transfer of the vessels apparently for the defence of Gwadar port, बल्कि जो ये हस्तांतरण हुआ है जहाज़ों का तो ये स्पष्ट रूप से ग्वादर बंदरगाह की सुरक्षा के लिए है and was part of legitimate military trade between two countries, और ये उस एक कानूनी मिलिट्री ट्रेड यानी सैन्य व्यापार का ही हिस्सा था जो कि दो देशों के बीच आमतौर पर होता है। तो यहाँ पर और भी कुछ जानकारियाँ दी हुई थी। तो उन्होंने कहा कि अभी मतलब कि जो चीन के एक अधिकारी, उन्होंने कहा कि अभी हम ऐसा ज्ञात हुआ था कि कुछ लोगों ने बात उठाई कि चीन ने ये पाकिस्तान को दान में दिए हैं, जबकि सच्चाई ये है कि it is normal military trade cooperation, यानी कि एक सामान्य सैन्य व्यापार सहयोग है जो कि दो देशों के बीच उनकी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबद्धताओं के अनुरूप ही होता है, यानी कि कोई भी हमने गड़बड़ नहीं की है। तो दोस्तों एक सीपेक का नाम बार बार आ रहा है, तो सीपेक के बारे में आपको मैंने बताया था चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर और ये ओ बी ओ आर यानी वन बेल्ट वन रोड का हिस्सा है। और दोस्तों एक महत्वपूर्ण आ रही है कि बात यहाँ पे कमेटी बारह सौ सड़सठ यानी कि one two six seven committee क्या है। तो दोस्तों आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये जैश ए मोहम्मद के प्रमुख मसूद अजहर को आतंकवादी, अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित करने के संबंध में एक कमेटी बनाई गई है। तो चीन का ये कहना है कि एक कमेटी बनी हुई है और उस चीज़ पे वो सोच विचार कर रही है कि उसको आतंकवादी घोषित किया जाए कि ना किया जाए। और दोस्तों ये बता दूँ कि ये जो कमेटी है तो ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल यानी कि सुरक्षा परिषद की कमेटी है, ना कि महासभा अर्थात जनरल असेंबली की। तो दोस्तों आपको बता दूँ कुछ कमेटी होती हैं जो सिक्योरिटी काउंसिल की होती हैं, कुछ होती हैं जो जनरल असेंबली की होती हैं। तो ये जो सिक्योरिटी, ये जो कमेटी है तो ये सुरक्षा परिषद की है और सुरक्षा परिषद में केवल पाँच ही लोग हैं। तो पक्के तौर पे चीन का उस मतलब कि जो उस कमेटी बनी है उस पर कुछ ना कुछ मात्रा में दबाव तो होगा ही होगा। तो दोस्तों अगली खबर काफ़ी महत्वपूर्ण है। बताने से पहले एक शब्द का अर्थ बता दूँ कि ऑब्सोलीट का क्या मतलब होता है। तो ऑब्सोलीट का मतलब कोई भी ऐसी चीज़ जो पुरानी पड़ जाती है और उसका वर्तमान में कोई भी उपयोग नहीं रह जाता है, उसे ऑब्सोलीट बोलते हैं। तो उन्होंने कहा है डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कि NATO is obsolete, US could cut deal with Russia, यानी कि नाटो जो है तो अब पुराना पड़ चुका है, वो संदर्भहीन हो गया है और अमेरिका रूस के साथ कोई समझौता कर सकता है। तो ये तो उन्होंने एकदम से उल्टी बात कर दी है, क्योंकि अभी तक बराक ओबामा जी का जो प्रशासन था तो वो एकदम से रूस के खिलाफ था, उस पर विभिन्न प्रकार के प्रतिबंध उसने लगाए हुए थे। तो यहाँ पे उन्होंने कहा है कि NATO is obsolete, Germany's Angela Merkel made a catastrophic mistake. Catastrophic का मतलब होता है घंघोर, बहुत भयंकर, यानी कि प्रलयकारी। तो उन्होंने कहा है कि नाटो जो है तो काफ़ी पुराना पड़ चुका है और जर्मनी की एंजेला मर्केल ने एक घनघोर, एक प्रलयकारी गलती की है, यानी कि बहुत गल, बहुत बड़ी गलती की है, जो कि उन्होंने बहुत सारे रिफ्यूजी यानी शरणार्थियों को अपने देश में ले लिया। उन्होंने कहा ब्रेग्जिट will be great, यानी कि जो ब्रेग्जिट हुआ है, ब्रिटेन जो है ईयू से, यूरोपियन यूनियन से बाहर आ गया है तो बहुत अच्छा हुआ है। जबकि कई सारे लोगों का ये कहना था, खासकर बराक ओबामा जी का ये कहना था कि ये तो ठीक नहीं हुआ है कि ब्रेग्जिट हो गया, क्योंकि इससे जो है तो ग्लोबलाइजेशन पे काफ़ी ज़्यादा बुरा असर पड़ेगा। साथ ही साथ उन्होंने रूस की तरफ एक सहयोग का हाथ भी बढ़ाया, जो कि दरअसल पे अभी बहुत दिन से परेशान रहा है, क्योंकि इनके जो पहले के राष्ट्रपति बराक ओबामा जी हैं तो इन्होंने रूस पे विभिन्न प्रकार के प्रतिबंध लगा दिए थे। और क्यों लगाए थे, उसके पीछे महत्वपूर्ण वजह ये थी कि एक तो रूस ने क्रीमिया पे कब्जा कर लिया था, दूसरा जो पूर्वी यूक्रेन का इलाका है तो वहाँ पे जो विद्रोही संगठन है तो उन्हें बराबर रूस सहयोग देता आ रहा था, तीसरा जो सीरिया में युद्ध चल रहा है तो वहाँ पर रूस ने असद का साथ दिया था और उसको अमेरिका असद को हटाना चाहता था, लेकिन रूस ने असद को बचा लिया था। तो इन सारी बातों को लेकर के अमेरिका और रूस के बीच बीच तनाव चल रहा था और उस तनाव के चलते वहाँ रूस के ऊपर बहुत सारे प्रतिबंध अमेरिका ने लगा दिए थे। एक बहुत महत्वपूर्ण उन्होंने एक कथन वक्तव्य दिया है, ये कहा है कि Russia Russia is hurting very badly right now because of the sanctions, यानी कि प्रतिबंधों की वजह से रूस को बेहद ज़्यादा नुकसान हो रहा है। और मुझे ये लगता है कि हमारे बीच कुछ ऐसा डील हो सकता है, ऐसा समझौता हो सकता है जिससे कि बहुत सारे लोगों का फ़ायदा होगा। यानी कि उनका ये कहना है कि एक तरीके से वो सीरिया के संकट को समाप्त करने के इशारे से भी बात कर रहे थे और बाकी जो समस्याएँ उत्पन्न हुई तो उसके इशारे से ये बात कर रहे थे। आखिर में फिर से यही बात दोहराई कि नाटो वॉज ऑब्सोलीट, यानी कि नाटो जो है तो बहुत पुराना पहले ही पड़ चुका था। And I said a long time ago, बहुत वक्त पहले ही मैंने ये कह दिया था कि नाटो में बहुत सारी समस्याएँ आ चुकी हैं। नाटो की दो महत्वपूर्ण समस्याओं गिनाते हुए उन्होंने ये कहा कि पहली समस्या तो ये है कि ये बहुत पहले बनाया गया था, कई कई साल पहले, जबकि परिस्थितियाँ तब से अब तक के लिए बदल चुकी हैं। दूसरी समस्या उन्होंने ये गिनाई कि नाटो को चलाने के लिए सभी देशों को, उसके सदस्य देशों को जितना पैसा खर्चा करना चाहिए वो नहीं कर रहा। तो जो बात यहाँ नहीं लिखी, मैं आपको बता दूँ कि नाटो को चलाने के लिए सत्तर फीसद खर्च अकेले अमेरिका करता है और यही वजह है कि जब अमेरिका कोई आदेश देता है तो नाटो में कोई भी उसको टाल नहीं पाता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि नाटो इतना महत्वपूर्ण क्यों है। नाटो इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि जिस तरीके से रूस आक्रामकता दिखा रहा है यूरोप में, तो यूरोप के पास तो इतनी क्षमता आप ये मान लीजिए कि नहीं है कि अगर रूस इधर उधर हमला कर दे तो फिर उनसे बच पाएँ। तो ऐसी स्थिति में जब तक अमेरिका का सपोर्ट नहीं होगा तब तक वो उनसे निपटने में, रूस से निपटने में सक्षम नहीं होंगे। तो ऐसी स्थिति में अमेरिका ही उनकी एकमात्र ढाल है। और ऊपर से क्या है कि अभी तक आपको पता होगा कि अमेरिका जो उनका नेतृत्व करता है तो वो उस चीज़ का पूरा खर्चा भी उठा रहा था। जब आपने देखा होगा कि बीसीसीआई का पूरा खर्चा लगभग हम ही उठाते हैं, तो सारे अध्यक्ष भी हमारी तरफ से बनते हैं, सारी रणनीतियाँ बीसीसीआई की हमारी तरफ से बनती हैं। ऐसे ही नाटो में होता है कि चूँकि नाटो का पूरा खर्चा अमेरिका उठाता है लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट, तो उसका ये कहना है कि जब पूरा खर्चा मैं उठा रहा हूँ तो मैं जो कुछ भी कहूँगा तो आपको मानना पड़ेगा। और यही वजह थी कि नाटो की सेनाओं ने जब इराक में, अफगानिस्तान में कहीं पर भी हमला किया तो उन्होंने जो कुछ भी तर्क दिए तो बाकी देशों ने कहा कि हाँ हाँ आपने बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा, हमको भी हमला करना चाहिए। तो ये मजबूरी है बाकी देशों की, क्योंकि उनको पता है कि अगर अमेरिका ने नाटो से पैर खींच लिए तो उनके पास इतनी ज़्यादा वित्तीय स्थिति, सशक्त स्थिति नहीं है कि वो नाटो को फिर से खड़ा करके चला पाएंगे, क्योंकि नाटो बहुत खर्चीला संगठन है और उसको सिर्फ और सिर्फ अमेरिका ही चला सकता है। तो अगर डोनाल्ड ट्रंप जी उसको समाप्त कर देते हैं तो समझिए कि दुनिया में बहुत बड़ा बदलाव आ जाएगा। अगली बात उन्होंने ब्रेग्जिट के संदर्भ में ये कही कि उन्होंने कहा कि अच्छा हुआ कि मैं ब्रेग्जिट होने के बाद आया हूँ, यानी कि ब्रिटेन के ईयू से अलग होने के बाद आया हूँ, तो आगे चल के हमारे और ब्रिटेन के बीच अच्छे संबंध बनेंगे। और उसके अलावा यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें कही। उन्होंने कहा कि यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे देश आगे चल के यूरोपियन यूनियन से बाहर आ जाएंगे, क्योंकि जिस तरीके से शरणार्थियों के मुद्दे को लेकर के उन सभी देशों पर दबाव बनाया जा रहा है कि आप इतने शरणार्थी लो, इतने शरणार्थी लो, तो इस बात से आगे चल के वो आहत होकर या परेशान होकर के उससे बाहर आएंगे ही आएंगे। तो एक तरीके से डोनाल्ड ट्रंप का आना उन सभी शरणार्थियों के लिए भी एक बहुत बड़ी संकट की घड़ी है, जो कि सीरिया इत्यादि जैसे संकटग्रस्त देशों से भाग करके यूरोप जा रहे थे। तो अगली बात मैंने जो आपको बताऊंगा तो मैंने पहले ही बता दी है कि उन्होंने एंजेला मर्कल को कहा कि उन्होंने एक बहुत ही बड़ी भूल की, घनघोर गलती की है कि बहुत सारे शरणार्थियों को उन्होंने अपने देश में जगह दे दी है, जिसके बारे में उन्हें ये तक नहीं पता है कि वो कहाँ से आए हैं।
और उनके क्या मकसद हैं, और साथ ही साथ यूरोपियन है। इसके जवाब में एंजेला मर्कल ने ये कहा, जब जो कुछ भी ट्रंप जी ने बयानबाजी की तो उन्होंने ये कहा कि we European have our fate in our own hands, यानी कि हम यूरोपियों का भविष्य हमारे खुद के हाथ में है। यानी कि एक तरह से उन्होंने ये कहा कि आप नाटो वोटो अगर नहीं चलाते हो तो हम आगे चल के चला लेंगे, उसकी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हम निपट लेंगे रूस से। और उसके अलावा ये बहुत सारे जो जर्मन, जर्मनी के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं तो उन्होंने कहा कि जर्मनी इस बात से स्तब्ध है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसा बयान कैसे दे दिया। और दूसरी बात यहाँ पे उन्होंने कहा कि ब्रुसेल्स भी इस बात से स्तब्ध है। दोस्तों ब्रुसेल्स का चूँकि जर्म, बेल्जियम की राजधानी है तो बेल्जियम देश नहीं, चूँकि ब्रुसेल्स जो है तो वो ईयू का भी राजधानी है, यानी कि जो यूरोपियन यूनियन का महत्वपूर्ण सारे केंद्र हैं तो सारे ब्रुसेल्स में है, उसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। तो ईयू के सारे जो अधिकारी ब्रुसेल्स में बैठते हैं तो वो सारे इस बात से परेशान हो गए हैं और उन्होंने स्तब्धता जाहिर की है, आश्चर्य जाहिर किया है कि आखिर भाई जब हमारे संबंध इतने अच्छे रहे अमेरिका से तो अचानक से ये डोनाल्ड ट्रंप साहब उन सारे संबंधों को ख़राब करने पर क्यों तुले हुए हैं। और दोस्तों आईएमएफ की एक जो रिपोर्ट मुझे लग रहा था नोटबंदी पर आएगी तो आ ही गई है। तो उन्होंने कहा है कि demonetisation has hit India growth, यानी कि नोटबंदी ने देश के विकास को दुष्प्रभावित किया है, ऐसा कहना है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ का। तो आईएमएफ ने ये कहा है कि उन्होंने पहले जो अनुमान लगाया था कि इस वर्ष यानी कि जो हमारा करंट साल चल रहा है यानी कि 2016-17 और अगले साल यानी 2017-18 दोनों ही वर्षों में भारत की जो एक अनुमानित समृद्धि दर होगी वो 7.6 प्रतिशत की होगी। लेकिन उन्होंने कहा कि नोटबंदी की वजह से काफ़ी ज़्यादा मंदी आने वाली है और आ भी चुकी है, और उसकी वजह से इस साल जो ग्रोथ होगी, वृद्धि होगी तो वो सिर्फ 6.6 प्रतिशत की रहेगी, और यहाँ तक कि अगले साल भी जो समृद्धि होगी तो सिर्फ 7.2 प्रतिशत की रहेगी, यानी कि आने वाले दोनों ही सालों में जो वृद्धि दर है तो वो 7.6 प्रतिशत से कम हो जाएगी। तो ये एक उनका बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, क्योंकि आईएमएफ को आपको पता होगा कि एक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है तो ये क्या करता है, जब किसी भी देश में अस्थायी रूप से कोई वित्तीय संकट उत्पन्न हो जाता है तो ये कम समय के लिए ऋण दे करके उसे उस संकट से निकालता है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जब भारत के पास बहुत ज़्यादा एक समस्या आ गई थी कि उसके पास फॉरेन करेंसी यानी डॉलर बहुत कम बचा था, सिर्फ सात दिन के लिए हम पेट्रोल या मतलब कि पेट्रोलियम का उत्पाद खरीद सकते थे, और उस समय हमने अपना सोना जो था तो गिरवी रख करके काफ़ी ज़्यादा डॉलर मात्रा में, वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में डॉलर को कर्जे पे उठाया था और आईएमएफ से हमने काफ़ी ज़्यादा कर्जा भी लिया था। महत्वपूर्ण बातें जानने लायक हैं वो ये हैं कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, अब दोस्तों यही क्वेश्चन आया था 2015-16 में कि वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो जवाब है आईएमएफ। कई लोगों से नहीं बना था, मुझसे भी नहीं बना था। अगली बात यहाँ पर ये है कि global growth for 2016 is now estimated at 3.1 परसेंट, यानी कि वैश्विक भारत की नहीं, यानी कि विश्व की जो एक समृद्धि दर है तो 2016 के लिए वो मात्र तीन दशमलव एक प्रतिशत मानी गई है। और ये 2016 अक्टूबर 2016 में उन्होंने जो अनुमान लगाया था तो उसी की तर्ज पर है, यानी कि उसी के समान। तो जो शब्द होता है ना, एक फ्रेज होता है इन लाइन विथ, तो इन लाइन विथ का मतलब होता है की तर्ज पर या उसी के समानांतर या उसी की तरह से। तो कहीं पर भी इन लाइन विथ का है तो आप समझ लीजिए मतलब है की तर्ज पर। इसके अलावा 2017 में जो चीन की समृद्धि दर होगी तो वो तकरीबन साढ़े छः प्रतिशत रहेगी, जो कि अक्टूबर में लगाए गए अनुमान से दशमलव तीन प्रतिशत ज़्यादा है। और उसके अलावा उन्होंने ये कहा कि 2018 में जो चीन की अनुमानित वृद्धि दर होगी तो वो तकरीबन हो जाएगी छः प्रतिशत, जबकि भारत की 2018-19 वाले वित्तीय वर्ष में जो अनुमानित दर होगी वो सात दशमलव सात प्रतिशत रहेगी, यानी कि भारत की जो दर है तो आगे चल के चीन से ज़्यादा रहेगी। हालांकि जीडीपी पहले से ही चीन की हमसे पाँच गुना ज़्यादा बढ़ी है, तो हमारी वृद्धि दर अगर बहुत ज़्यादा भी होती है तब भी जीडीपी हम उसकी प्राप्त नहीं कर पाएंगे उतनी ज़्यादा। अगली खबर यह है कि निर्मला सीतारमन ने ये कहा है, जो कि हमारी वाणिज्य और उद्योग मंत्री हैं, उन्होंने ये कहा है कि बजट में have soft for startups, यानी स्टार्टअप के लिए बजट में कुछ विशेष छूटें हो सकती हैं। तो उन्होंने ये कहा है कि कुछ टैक्स संबंधित छूटें ऐसी हैं जो कि हो सकता है कि स्टार्टअप्स को दी जाएं, जैसे कि आमतौर पर दी जाती है, कोई स्टार्टअप खोलेगा तो दो साल के लिए टैक्स छूट, पाँच साल के लिए टैक्स छूट, तो हो सकता है कि इस तरीके की कोई टैक्स छूटें दी जाएँ। महत्वपूर्ण बातें जाने लायक जो हैं वो ये है कि एक चीज़ होती है डी I P P, एक मिनट, यानी department of industrial policy and promotion, यानी कि औद्योगिक नीति व प्रचार विभाग, उसे कहते हैं डी I P P. और अगला दोस्तों जो है वो है सिडबी। तो सिडबी क्या है दोस्तों? सिडबी, सिडबी दरअसल पे एक बैंक है। तो मैं आपको बता दूं कि पिछले साल एक क्वेश्चन आया था कि स्टैंड अप इंडिया की नोडल एजेंसी कौन है, नाबार्ड है, ऐसा कुछ क्वेश्चन आया था। तो दोस्तों आपको ये जानना है कि जो सिडबी है तो किस किस चीज़ की नोडल एजेंसी है, तो ये चीज़ें आप सारे इंटरनेट में जा जा करके खोजिए, तभी जा करके आपका प्रीलिम्स निकलेगा। अगली चीज़ है एन सी एल टी, यानी कि नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल, यानी कि राष्ट्रीय कंपनी कानून न्यायाधिकरण। तो दोस्तों इसका सिर्फ ये जिक्र मैं आपको बता देता हूँ कि जब कोई भी ऐसे कंपनी के झगड़े होते हैं, जैसे कि अभी टाटा और मिस्त्री के बीच चल रहा है, तो इन सभी को निपटाने के लिए एन सी एल टी होता है। जैसे कि जब कोई पर्यावरण से संबंधित झगड़ा होता है, विवाद होता है, तो उसके लिए एन जी टी होता है। तो इसी तरह के बहुत सारे न्यायिक निकाय होते हैं जो कि विशेषीकृत होते हैं उस विशेष प्रकार के झगड़े को सुलझाने के लिए। अगली खबर ये है कि wholesale inflation quickens to 3.39 percent, यानी कि जो थोक मुद्रास्फीति है तो तेज़ होकर के तीन दशमलव तीन नौ पे पहुंच चुकी है, जो कि पहले तीन दशमलव एक पाँच थी। और अगली चीज़ ये है कि दोस्तों इसके सीपीआई के बारे में, यानी कि मैं आपको पहले बता दूं कि ये डब्ल्यूपीआई और सीपीआई जो है कि थोक मूल्य सूचकांक और उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, तो इनके बारे में आप ज़रूर पढ़ के रखिएगा कि ये क्या होते हैं, कैसे बढ़ते हैं, कैसे नीचे होते हैं, इनमें कौन-कौन से आइटम्स होते हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि किसी भी देश में किस प्रकार से महंगाई इत्यादि बढ़ रही है, उन सभी का जो ब्यौरा है वो इन्हीं के द्वारा प्राप्त होता है।
अगला है कि C A D likely to be 1.3 percent of G D P in 2017 Nomura. तो दोस्तों नोमुरा जो है तो एक जापान की वित्तीय सेवा संस्था है, तो उसने ये कहा है कि भारत का करंट अकाउंट डेफिसिट यानी चालू खाता घाटा 2017 में जीडीपी का 1.3 प्रतिशत तक हो सकता है, तो ऐसा उन्होंने कहा है। तो दोस्तों आपको ज़रूर जानना चाहिए कि चालू खाता घाटा क्या होता है और देश का पहली बात तो चालू खाता क्या होता है आपको ये जानना चाहिए। चालू खाता में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, एक बार ऐसा क्वेश्चन आ गया था। तो आपको ये जानना चाहिए कि जो बाहर से भारत में रेमिटेंस यानी कि बाहर से भारत के भारतीय लोग जो भारत में डॉलर भेजते हैं उसका हमारे भुगतान संतुलन और चालू खाता घाटा पे क्या असर पड़ता है, ये सारी चीज़ें आपको जाननी चाहिए। ऐसे कंसेप्चुअल क्वेश्चन पूछेगा। अगली खबर जो कि मैं सीपीआई यानी कि उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की आपसे बात कर रहा था तो यहीं पे दिया हुआ है। तो यहाँ पे लिखा हुआ retail inflation likely to soften to 4.5 percent in 2016, यानी कि जो रिटेल इन्फ्लेशन अर्थात कि फुटकर मुद्रास्फीति है यानी कि खुला मुद्रास्फीति है तो वो सॉफ्ट होकर के यानी कि कमज़ोर होकर के चार दशमलव पाँच प्रतिशत पर आ सकती है। तो दोस्तों बाकी चीज़ें आप छोड़िए, आपको सबसे पहले महत्वपूर्ण जानना ये कि सीपीआई होता क्या है और इसमें कौन-कौन से आइटम्स होते हैं और किन पदार्थों का मूल्य बढ़ जाने पर सीपीआई बढ़ जाता है, किन पदार्थों का मूल्य कम हो जाने पर सीपीआई कम हो जाता है। तो सीपीआई के अंदर जो कोई भी आइटम होते हैं, तो मैं आपको बता दूँ कि जैसे मान लीजिए दाल है, अगर आप दाल को सीपीआई के अंदर रखते हैं तो दाल की कीमतें बढ़ने पर सीपीआई बढ़ेगा, लेकिन अगर दाल को आप सीपीआई से बाहर कर दीजिए तो फिर दाल की कीमतें बढ़ती भी रहें तो सीपीआई नहीं बढ़ेगा। तो कई बार बदमाशी करने के लिए कई सारे देश ऐसे करते हैं कि जो चीज़ें महँगी होने लगती हैं तो वो क्या करते हैं उसको सीपीआई से बाहर निकाल देते हैं। तो इस प्रकार से वो चीज़ इधर महँगी हो रही है लेकिन उनके इंडेक्स पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। फिर बाद में मीडिया में क्या बोलते हैं कि देखो आप महंगाई की बात करते हो, अनाप शनाप बात है, हमारा तो इंडेक्स बढ़ ही नहीं रहा है। तो भाई आपके इंडेक्स में वो चीज़ इंक्लूड ही नहीं है, वो चीज़ शामिल ही नहीं है, तो कैसे बढ़ेगा। और पीछे वाले पेज में कोई बहुत ख़ास खबर तो नहीं है, लेकिन एक छोटी सी बात छपी हुई तो मैं आपको बता देता हूँ कि नासा ने बृहस्पति ग्रह की एक नई तस्वीर अभी जारी की है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि NASA has released a stunning new view of Jupiter that shows the iconic giant great red spot. यानी कि ये जो नई तस्वीर आपको दिख रही है, यहाँ पे आपको हो सकता है कि एक छोटा सा गोल गोल ये आपको दिख ही रहा होगा कि बाकी तो पट्टियाँ बनी हैं, लाल पट्टियाँ, सफ़ेद पट्टियाँ, लेकिन नीचे की ओर दाईं तरफ आप देखेंगे तो एक छोटा सा ये गोल गोल आपको स्पॉट दिख रहा होगा। दरअसल पे आपको नहीं पता होगा कि ये स्पॉट क्या है। ये स्पॉट दरअसल पे एक बहुत बड़ा तूफान है जो कि बृहस्पति ग्रह पे उठा हुआ है और ये एक चक्रवाती तूफान है। जैसे कि हमारे यहाँ आपने टॉर्नेडो देखा होगा डिस्कवरी चैनल वगैरह पे, वो जिस तरीके से घूमता है ये, ये भी जो तूफान है ठीक उसी तरीके से लगातार घूम रहा है। लेकिन बस यही बात है कि हमारा जो टॉर्नेडो होता है वो थोड़ा छोटा होता है और ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा होता है। तो आप पूछें कितना बड़ा होता है, तो दोस्तों ये जो तूफ़ान यहाँ पे दिख रहा है ये हमारी पृथ्वी के दोगुने के बराबर है। तो आप सोचिए कि जब ये छोटा सा तूफान, जो छोटा सा स्पॉट है, जब यही पृथ्वी के दोगुने के बराबर है तो ये जितना बड़ा बृहस्पति ग्रह दिख रहा है तो ये कितना बड़ा होगा। तो आप बृहस्पति ग्रह के बड़ाई का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कितना विशाल है, उसकी विशालता का अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आज के द हिंदू का दैनिक हिंदी अनुवाद समाप्त होता है। तो दोस्तों ये दरअसल पे बेंगलोर एडिशन था, जहाँ से मैं डाउनलोड करता हूँ तो बेंगलोर एडिशन डाउनलोड हो गया था। तो हो सकता है कि एक दो खबरें दिल्ली में अलग रही हों, तो उसको मुझे देखना पड़ेगा। तो अगर कोई विशेष खबर रही होगी तो मैं कल आपको उसके बारे में ज़रूर बता दूंगा। और दोस्तों नई बात ये आपको बताना चाहूँगा कि मैंने अपना एक नया फेसबुक पे आईडी बनाया है। उसके पीछे वजह ये है कि पुरानी आईडी में पहले से ही बहुत सारे लोग थे। तो जब मैं अपना फेसबुक खोलता था तो मेरी जो फेसबुक वॉल है तो उसमें इतनी पोस्ट इतनी पोस्ट पड़ी रहती थी कि एक हज़ार पोस्ट कि मैं पढ़ ही नहीं सकता उनको, मैसेज बहुत सारे पड़े रहते थे। तो ऐसी स्थिति मुझे लगा कि अगर मैं जो तीन चार सौ नई रिक्वेस्ट आई हैं उनको भी इसी में जोड़ लेता हूँ तब तो फिर यह असंभव हो जाएगा कि मैं फेसबुक भी चला सकूँ, फिर तो इतनी पोस्ट आ जाएंगी पूछे मत, क्योंकि आमतौर पर मैं लोगों को अनफॉलो नहीं करता हूँ, जो कोई मुझसे जुड़ गया तो फिर उसकी चीज़ फॉलो ही रहती है। तो इसलिए मैंने एक नई आईडी बनाई है और उस नई आईडी का लिंक मैं अपने यूट्यूब वीडियो के कमेंट सेक्शन में लगातार दे रहा हूँ। तो मैंने अभी एक दो वीडियोस में कमेंट सेक्शन में वो डाल दी हैं, आज वाले में भी डाल दूंगा। तो अगर आप मुझसे फेसबुक में जुड़ना चाहते हैं तो आप उसी आईडी पे क्लिक करके उसी लिंक से आकर के जो आईडी खुलेगी तो उसमें मुझे आप अपनी रिक्वेस्ट भेज दीजिएगा, तो मैं उसे तुरंत स्वीकार करूंगा और आपके वहाँ पे सभी सवालों का जवाब भी दूंगा। तो दोस्तों चलिए, जो कुछ बातें करनी थी वो हो गई हैं, और जो भी नए यहाँ पे व्यूअर्स आए हैं वो मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इससे उन्हें सारी वीडियोस मेरी बिना किसी सर्च के, बिना किसी लिंक के सीधे ही मिल जाया करेंगी। दोस्तों कल तक के लिए धन्यवाद, शुभ रात्रि, जय हिंद।